Hello friends, Namaskar. Gopal K Riview YouTube channel में आप सबको स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं एक मूवी का रिव्यू करने वाला हूं, मेरा रिएक्शन देने वाला हूं, मुझे कैसा लगा इस मूवी को देखने के बाद। तो दोस्तों, ये मूवी है gold mine telefilm YouTube channel में आज से तीन दिन पहले अपलोड किया था, प्रीमियर भी हुआ था इस मूवी का। इस मूवी का नाम है dil dhadak dhadak. तो दोस्तों, इस मूवी का जो ओरिजिनल नेम है वो मैं आपको बताते हैं। उसका ओरिजिनल नाम है padi padi leche manasu. तो ये है ओरिजिनल नेम इस मूवी का, जो हिंदी डाउट में आया है dil dhadak dhadak. और इस मूवी में कौन-कौन एक्टिंग किए हैं तो नया है पूरा, लेकिन हीरोइन को मैं पहचानता था, उसका नाम है sai pallavi और हीरो का नाम है शर्वानंद। नया हीरो है, इसका मूवी मैं पहले नहीं देखा था। और इस मूवी को डायरेक्ट कौन किए हैं? डायरेक्ट किए हैं हानू राघुपुडी ने। ठीक है, मैं सही से स्पेलिंग किया है क्या आप मुझे पता नहीं है, मैं ऐसा ही देखा हूँ। ठीक है, तो दोस्तों इस मूवी यूट्यूब पे पूरा के पूरा तहलका मचा दिया है। इस तीन दिन में मैं अभी जो वीडियो बना रहा हूँ इस टाइम पे उनतीस मिलियन प्लस व्यूज हुआ है इस मूवी को। तो इसीलिए मैं इस मूवी को देख लिया था दो दिन पहले ही, जिस दिन आया है मैं उसी दिन देखा था, लेकिन उतना ध्यान नहीं दिया था इस मूवी इतना दूर जाएगा। और मूवी अच्छा लगा, तो क्या-क्या अच्छा लगा वो मैं आपको बताते हैं। ठीक है, तो ध्यान से दोस्तों इस वीडियो को देखना। Gopal K Riview YouTube channel पे अगर आप नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस करके ऑल कर देना, तो ऐसा इंटरेस्टिंग न्यूज़ मिलता रहेगा डेली से डेली। तो दोस्तों क्या है ना, इस मूवी में देख लिया है, मैं डायरेक्ट आपको कहता हूं इस मूवी मुझे अच्छा लगा। बहुत दिनों के बाद ऐसा एक रोमांटिक ड्रामा मूवी मैं देखा हूं। और दोस्तों इस मूवी को मैं मुझे बहुत ज़्यादा भी अच्छा लगा, क्योंकि इस मूवी का शूटिंग नाइन्टी परसेंट कलकत्ता में हुआ है। क्योंकि मेरा घर कलकत्ता में ही है, कलकत्ता से थोड़ा सा ऑफ साइड में है। ठीक है, थोड़ा सा कलकत्ता से थोड़ा सा बाहर, कलकत्ता से सिटी से मेरा घर दो घंटे का है। तो इस मूवी का जहां पे शूटिंग हुआ है, मूवी जब स्टार्ट होता है उस टाइम पे हावड़ा ब्रिज दिखाते हैं। हावड़ा ब्रिज, विद्यासागर सेतु, ये सब इस मूवी में पूरा टाइम ही दिखाता है। और ये धर्मतला है, विक्टोरिया है, हम लोग को वहाँ पे घूमने का जगह, ये सब दिखाते हैं। और बाबू घाट है, जैसे गंगा नदी है, गंगा रिवर है, वहाँ पे इसका शूटिंग होता है, जहाँ पे दुर्गा पूजा, दुर्गा प्रतिमा विसर्जन होता है, वो सब वहाँ पे शूटिंग है। वैसा शूटिंग ही किया है। जो दुर्गा पूजा होता है उसका प्रतिमा को पानी में डुबाना, वहाँ पे ये आबिर लेकर खेलना, ये सब इस मूवी में दिखाया गया है। तो मैं सबसे पहले कहता हूँ, हीरो है तेलुगु, ठीक है, ये एक telugu movie है। हीरो है तेलुगु, हीरोइन भी तेलुगु, सब तेलुगु है, लेकिन वो लोग काम की वजह से कलकत्ता में रहता है। जैसे कि हीरोइन का पापा एक गवर्नमेंट ऑफिसर है और दोस्तों हीरो का पापा ऐसा राइटर है, वो उसका मम्मी को छोड़ के उसको छोड़ के चला जाता है। तो यहाँ पे मुझे बुरा लगा है, वो एक राइटर है, उसको बीवी को छोड़ के अपना काम में ध्यान दे दिया है, फोकस दिया है, वो चला गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ से शुरू होता है, ये लड़की डॉक्टर पढ़ता है, डॉक्टर होने के लिए पढ़ते हैं, ठीक है, मेडिकल कॉलेज में। तो मिला जुला होता है, देखता है, ट्राम पे जाता है। कलकत्ता में एक फेमस है ट्राम, जैसा ट्रेन है ना, ट्रेन तो बड़ा होता है, ट्राम है दो बगी का होता है, वो बस रोड में ही चलता है, आप लोग देखे होंगे। वो ट्राम, ट्राम में मैं भी बहुत ज़्यादा गया है। और ये ट्राम ज़्यादा जोर से नहीं चलता है, स्पीड में ज़्यादा नहीं चलता है, आहिस्ता आहिस्ता ही चलता है। तो इससे मैं एक हादसा सुनाता हूँ। एक दिन मैं हावड़ा से सियालदा जाने के लिए ट्राम पे चढ़ा था। तो ट्राम पे चढ़ने के बाद वो थोड़ा टाइम जाता है, रुकता है, थोड़ा आहिस्ता आहिस्ते चलता है। मैं क्या किया, आधा रोड आने के बाद मैं पैसा तो नहीं दिया था, लेकिन वहाँ से उतर गया। उतर के मैं पैदल चला आया सियालदा, ठीक है। उसका कितना टाइम बाद आया होगा वो ट्राम पता नहीं है, तो एनीवे छोड़ते हैं उसको। तो आगे जब बढ़ता है, इस एक दोनों से प्यार हो जाता है। लड़का बहुत ड्रामा करता है लड़कियों को पटाने के लिए। तो उसके बाद वहाँ पे नदी है, नदी का ऊपर में जो छोटा-छोटा जहाज है, ठीक है, तो उस जहाज में चढ़ता है, वहाँ में बातचीत करता है। तो ऐसा मैं भी चढ़ा था। तो, तो वहाँ पे ऐसा शूटिंग किया है, ऐसा कहानी है। तो आखिर में प्यार में पड़ ही जाते हैं लड़की लड़के का, ठीक है। उसका पापा का भी, उसके पापा को भी लड़के को अच्छा लगता है। ऐसे में दोस्तों इस मूवी का ऐसा मोड़ आ जाते हैं। पहले बहुत ही अच्छा रोमांटिक सीन दिखाया है मूवी में, थोड़ा एक्शन भी है। हम हमारा कलकत्ता का जो विक्टोरिया का बहुत बड़ा फील्ड है उसको भी दिखाता है। वहाँ पे अच्छा अच्छा जगह में शूट किया है। मतलब मैं वहाँ पे पूरा टाइम घुमा फिरा हूँ। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इससे तीन महीना पहले मैं वहाँ पे ही था, जहाँ पे शूटिंग हुआ था वहाँ पे मैं तीन से चार महीना था वहाँ पे। वहाँ का ही पूरा के पूरा शूटिंग है। इसीलिए इस मूवी को देखने में इतना मज़ा आया मुझे, आप सोच भी नहीं सकते हो। वहाँ का अली गली पूरा के पूरा मेरा पहचाना हुआ है, मैं वहाँ पे था। तो वैसे में दोस्तों ये हावड़ा स्टेशन का सामने भी थोड़ा शूटिंग है, इधर उधर शूटिंग किया है। तो खैर छोड़ो, अभी कहानी पे जाते हैं। तो अभी क्या हुआ है, एक दिन लड़की का एक कैंप करना पड़ता है, तो कैंप करने के लिए वो चला जाता है कहाँ, नेपाल में, ठीक है। तो लड़के प्यार करता है बहुत, एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। तो लड़की एक बार बोला था आ जाओ नेपाल में, और लड़का क्या किया, बाइक लेकर चला गया है नेपाल वहाँ पे। तो उसके बाद वहाँ पे जाके लड़के का जो पिता था उसके साथ भेंट हो गया है, ठीक है। तो भेंट होने से लड़का बहुत गुस्से में हो गया है। लड़की सोचा था वहाँ जाके शादी का बात करेगा लड़की, लड़कों के साथ, हीरो के साथ। जब भी लड़कों के साथ शादी का बात किया है वो अचानक मोड़ लिया है, वो शादी नहीं करेगा, ऐसा लिविंग रिलेशनशिप पे रहेगा, ठीक है। वो शादी नहीं करने वाला। तो अभी वहाँ पे एक हादसा हो गया है, क्या वो लड़की तो पागल था शादी करने के लिए, लेकिन लड़का ने शादी नहीं करेगा, इसीलिए वो लोग एक शर्त दिया था जो एक साल मैं इंडिया पे नहीं रहूंगा, आपके साथ व्हाट्सएप में, मैसेंजर में या कोई भी मैसेज या कॉल कुछ नहीं होगा। आपको मेरा ऊपर प्यार है और मेरा भी आपका ऊपर प्यार है, तो अगला एक साल के बाद इसी दिन यहाँ पे मिलूंगा। तो लड़का भी बेचैन हो गया है, लड़की भी बेचैन होके, लड़की यूरोप से आ गया है वहां पे और लड़का भी कलकत्ता से चला गया है नेपाल बाइक में। वहां पे जाने के बाद ऐसा एक हादसा हुआ है, वहां पे हुआ है भूकंप। भूकंप में पूरा के पूरा टूट गया है। ये उसको ढूंढ रहा है, वो उसको ढूंढ रहा है, ढूंढते ढूंढते आखिर क्या हो गया है, लड़कों को तो पहले से एक पुलिस ने पकड़ा था, एक पत्थर थ्रो किया था पुलिस का गाड़ी में, तो वहाँ पे कहानी बता रहा था, तो सॉरी मैं थोड़ा भूल गया था। तो अभी क्या हुआ है, दोनों तो आया है लेकिन एक दूसरे से मिला नहीं है, देखा नहीं है। तो फोन में ऐसा कुछ हो गया है उन लोग के साथ। लड़का भी सोचा वो नहीं आया, लड़की भी सोचा नहीं आया। उसके बाद फोन भी किया है, उसके बाद लड़कों को पता चला एक छोटा एक लड़का से जो लड़की यहाँ पे आया था। तो लड़का बहुत प्यार करने लगा, लड़का तो सोच ही लिया है नहीं आया है। तो ये सब होने के बाद लड़की पूरा वहाँ पे जख्म हो गया है, पूरा के पूरा ब्रेन में प्रॉब्लम आ गया है। उसके बाद उन लोग ड्रामा किया है, बाद में बोला वो भी नहीं गया, ये भी नहीं गया है। लेकिन बाद में क्या हुआ, चला आया कलकत्ता। कलकत्ता में घुमा फिरा के फिर से वही कहानी। फिर लड़की बोलती, लड़की का एक सहेली है, वो बोलता है उसको पहचानता नहीं है, उसको ऐसा बीमारी हुआ है, वो पिछला जन्म, पिछला जो कुछ हुआ था वो सब भूल गया है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद लड़का ने फिर से पटाने का कोशिश किया सेम प्रोसेस में पहले जैसा। उसके बाद वो नहीं पट रहा था। फिर एक दिन पता चल गया है उसको शादी देने वाला है दूसरा एक लड़के से, लेकिन लड़का बोला नहीं, ठीक है। उसके बाद क्या ये वो होते होते अचानक दोनों के साथ मिल हो गया है, आखिर लास्ट में दोनों का शादी भी हो गया है। तो यही था मूवी। मुझे अच्छा लगा, क्योंकि ज़्यादा अच्छा लगा इसीलिए क्योंकि हम जहाँ पे थे वहाँ का ही शूटिंग पूरा के पूरा है। तो इस साल का ही नया मूवी है, आप लोग देख सकते हो। अच्छा रोमांटिक मूवी है, थोड़ा सा एक्शन है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन पूरा के पूरा लड़की काम करता है, मतलब डॉक्टर पढ़ता है, लेकिन लड़का क्या काम करता है कुछ दिखाई नहीं है। लड़का एक प्लेयर है, वही बोला है, फुटबॉल प्लेयर, वही बोला है। लड़का पूरा टाइम बाइक लेके इधर उधर घूमता है, बस उतना ही दिखाया है इस मूवी में। दोस्तों मुझे तो अच्छा लगा है, फाइनली आप देखे हो तो प्लीज़ कैसा लगा है इस मूवी को प्लीज़ comment में बताना। दोस्तों आज इतना ही है, फिर मिलते हैं अगला वीडियो में, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है। तो बाय बाय।